दोस्तों स्वागत है आपका Bihar news में। दोस्तों मैं हूं FIRDOSH GANI और आप देख रहे हैं KDB live. दोस्तों आज की bihar ki Top news लेकर आए हैं आपके लिए। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप नए आए इस चैनल पर तो चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और साथ में वीडियो को Like कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का न्यूज। Bihar में प्रलयकारी बाढ़ का विनाश लीला जारी है, लाखों लोग बेघर हो गए हैं। इस बीच मौसम विभाग के संकेत ने लोगों की बेचैनी और बढ़ा दी है। जी हां, पूर्वानुमान के मुताबिक Bihar और नेपाल के निचले इलाकों में 1 अगस्त तक भारी बारिश की संभावना जताई गई है। इसे लेकर चेतावनी जारी कर दी गई है। Bihar में पहले ही बाढ़ ने तबाही मचा रखी है। यहां 7 नदियां खतरे के निशान से ऊपर बह रही है और वहीं फिर भारी बारिश से बाढ़ प्रभावित 15 जिलों में हालात बद से बदतर हो सकती है। Bihar में कोरोना संक्रमित मरीजों का आंकड़ा 44,000 के पार जा चुका है, लेकिन यहाँ के लोग हैं कि सुधरने का नाम नहीं ले रहा है। जी हां, पूरे राज्य में 31 जुलाई तक लॉकडाउन लगाया गया है। इसके बावजूद जो तस्वीरें सामने आ रही है उन्हें देखकर कहीं से ये नहीं लगता है कि हम कोरोना महामारी को लेकर गंभीर हैं। कोरोना से बचने का सबसे प्रमुख हथियार मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग है और यहाँ उसी का पालन नहीं किया जा रहा है। जी हां, राजधानी पटना की बात करें तो सड़कों पर लोग सोशल डिस्टेंसिंग की खुलेआम धज्जियां उड़ा रहे हैं। कई लोग तो बिना मास्क के ही बेफिक्र होकर खुलेआम घूम रहे हैं। Bihar में कोरोना संक्रमण काफी तेजी के साथ बढ़ रहा है। इन दिनों रोजाना सैकड़ों नए मरीज सामने आ रहे हैं, लेकिन इस परिस्थिति में भी स्वास्थ्य विभाग की लापरवाही चरम पर है। बिना जांच किए लोगों को पॉजिटिव बताया जा रहा है, जिस कारण लोगों को काफी मुश्किलों से जूझना पड़ रहा है। कुछ दिन पहले इसी प्रकार एक मामला अररिया जिला से भी आया था, जहां पर एक व्यक्ति का बिना जांच किए हुए रिपोर्ट पॉजिटिव बता दिया गया था। लेकिन फिर ताजा मामला Bihar के आरा का है, जहां एक व्यक्ति को बिना जांच किए ही उसे कोरोना पॉजिटिव घोषित कर दिया गया है। इस घटना के बाद इलाके में हड़कंप मच गया, जबकि वह व्यक्ति खुद हैरान है कि बिना जांच आखिर वह पॉजिटिव कैसे हो गया। दरअसल भोजपुर के बरहड़ा प्रखंड में बबुरा गांव के रहने वाले 70 वर्षीय शिव जन्म सिंह को जांच किए बिना ही कोरोना पॉजिटिव बताया गया है। देश और दुनिया में कोरोना का कहर लगातार जारी है, वहीं Bihar में भी लगातार मरीजों की संख्या तेजी से बढ़ रही है। मंगलवार को Bihar में कोरोना के 2480 नए मरीज मिले हैं। जी हां, जिसके बाद Bihar में कोरोना के कुल मरीजों की संख्या बढ़कर 43,591 हो गई है। हालांकि Bihar स्वास्थ्य विभाग ने बताया कि 27 जुलाई तक की रिपोर्ट के अनुसार 1749 नए मरीज मिले हैं, जबकि 731 केस 26 जुलाई और उससे पहले की है। Bihar में 2 करोड़ इक्यावन लाख पौधे लगाने का लक्ष्य तेज गति से चल रहा है और इसे 9 अगस्त तक पूरा कर लिया जाएगा। पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग के प्रधान सचिव दीपक कुमार सिंह ने कहा है कि पौधारोपण कार्यक्रम का समापन पृथ्वी दिवस के अवसर पर 9 अगस्त को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार करेंगे और उम्मीद है कि राज्य में 2 करोड़ इक्यावन लाख पौधे लगाने के लक्ष्य को प्राप्त कर लिया जाएगा। उन्होंने कहा है कि 66 लाख जीविका दीदियों को इस कार्यक्रम से जोड़ा गया है और वे एक एक पौधे अपने घर आंगन में लगा रही है, जिसके कारण पौधे की सुरक्षा में कोई परेशानी नहीं होगी। अभी तक करीब 35 लाख जीविका दीदियों को पौधे दिए जा चुके हैं।
बिहार विधानसभा चुनाव का बिगुल बज चुका है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से लेकर अमित शाह और बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा तक ने साफ कर दिया है कि बिहार में बीजेपी नीतीश कुमार के चेहरे के सहारे चुनावी मैदान में उतरेगी। देश भर में अपने राजनीतिक प्रभाव का विस्तार करने वाले बीजेपी आखिर बिहार में क्यों आत्मनिर्भर नहीं हो पा रही है? बीजेपी की आखिर क्या ऐसी मजबूरी है कि वे बिहार में नीतीश कुमार के सामने छोटे भाई की भूमिका में रहने के लिए मजबूर होना पड़ता है? बिहार के एक वरिष्ठ पत्रकार कहते हैं कि बिहार में बीजेपी आत्मनिर्भर क्यों नहीं हो पा रही है, इसकी कई वजह है। बिहार में लंबे समय तक प्रयास करने के बावजूद बीजेपी राज्य के पिछड़े वर्ग में खासकर अति पिछड़ा समुदाय के बीच अपनी पकड़ मजबूती से नहीं कर पाई है। इसी वजह से वे बिहार में नीतीश कुमार के सामने छोटे भाई की भूमिका में नजर आते हैं। जी हाँ, बिहार में खासतौर पर अति पिछड़ा वर्ग के बीच नीतीश कुमार की अच्छी पैठ है और उनकी आबादी भी अधिक है। वे कहते हैं कि बिहार में सामाजिक आंदोलनों की लंबी परंपरा रही है और खासकर लालू प्रसाद यादव के समय में राज्य के पिछड़े और दलितों ने मिलकर कई सामाजिक बांधों को तोड़ा है, तो वे उस परंपरा को आज भी फॉलो करते हैं। मारी छोड़ियां छोड़ों से कम है कि ये कहावत कई बार आपने सुनी होगी। कई बार बेटियों ने कुछ ऐसा किया होगा जिसके हिम्मत और जज्बे को देखकर आपने ये लाइंस बोली होगी। अब देश बदल रहा है, समाज बदल रहा है, बेटियों के सपने को लेकर लोगों के विचार बदल रहे हैं। इसी बीच बिहार के वैशाली जिले में बेटियों को शिक्षा के क्षेत्र में आगे बढ़ाने के लिए एक अनोखा प्रयास किया गया है। बेटियां स्कूल में पढ़ें, इसके लिए स्कूल ने छोटा सा प्रयास किया है और इस कदम का असर भी हुआ है। इससे स्कूल में बेटियों का नामांकन भी बढ़ गया है। दरअसल वैशाली जिला के राजकीय मध्य विद्यालय बैलकुंडा राजा पाकर ने बेटियों के नाम से स्कूल परिसर में पौधे लगाना शुरू किया है। यहाँ स्कूल में हर छात्रा के नाम से एक पौधा लगाया गया है। ये पौधे वो छात्राएं लगाती हैं जिनका नामांकन इस स्कूल में होता है। जी हाँ, यहाँ हर एक एक पौधे पर नामांकित लड़कियों के नाम का एक बोर्ड लगाया जाता है। इस बोर्ड पर छात्रों का नाम, वर्ग का नाम और स्कूल का नाम रहता है। इसके साथ ही इस पौधे की देखरेख भी छात्राएं खुद करती है। पाँच अगस्त को अयोध्या में राम मंदिर के लिए भूमि पूजन कार्यक्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शामिल होंगे। लेकिन एआईएमआईएम के मुखिया असदुद्दीन ओवैसी का मानना है कि अगर पीएम मोदी भूमि पूजन में शामिल होते हैं तो वह संविधान का उल्लंघन होगा। ओवैसी ट्वीट के जरिए कहते हैं कि अगर नरेंद्र मोदी आधिकारिक तौर पर भूमि पूजन में शामिल होते हैं तो वे शपथ के खिलाफ होगा। धर्मनिरपेक्षता ही भारतीय संविधान का मूल अधिकार है। हम इस सच्चाई से कैसे इनकार कर सकते हैं कि अयोध्या में बाबरी मस्जिद 400 साल तक खड़ी रही है और उन्नीस सौ बिरानवे में आपराधिक कृत्य में गिराया गया है। असदुद्दीन ओवैसी के इस बयान पर बीजेपी प्रवक्ता नलिन कोहली ने कहा है कि अगर आप उनके बयानों को देखें तो ऐसा लगता है कि वह धर्म के नाम पर राजनीति करना चाहते हैं। जिस विषय पर फैसला आ चुके हैं उस पर विवाद करना समझ के बाहर है। जहां तक उन्होंने पीएम मोदी के विषय में बात की, उसका जवाब वो खुद बेहतर तरीके से दे सकते हैं।
बिहार विधानसभा चुनाव की तैयारी में लगे तमाम दल अपनी अपनी तरफ से सियासी दाव चला रहे हैं। इस बीच बिहार के मुख्य विपक्षी दल आरजेडी नीतीश सरकार पर लगातार हमलावर हैं। आरजेडी प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी ने कहा है कि कोरोना संकट काल में भी दो महीने में स्वास्थ्य विभाग के तीन प्रधान सचिव बदल दिए गए हैं। इसका साफ मतलब है कि सरकार ने स्वीकार कर लिया है कि स्वास्थ्य विभाग बीमार है और सब कुछ यहाँ गड़बड़ है। आरजेडी प्रवक्ता ने कहा है कि जब स्वास्थ्य विभाग ही संक्रमित हैं तो प्रत्यय अमृत कौन सा वैक्सीन लेकर आएंगे जिससे इसे दुरुस्त करेंगे, ये समय बताएगा। प्रत्यय अमृत तो नॉट आउट रहेंगे, लेकिन इससे पहले सरकार ही आउट हो जाएगी। बिहार में कोरोना के संक्रमण को देखते हुए इस बार स्वतंत्रता दिवस समारोह को सादगी से मनाया जाएगा। मुख्य कार्यक्रम गांधी मैदान में आयोजित होगी, लेकिन इस बार झांकियां नहीं निकलेगी। कोरोना को देखते हुए इस वर्ष का स्वतंत्रता दिवस समारोह सादगी के साथ संपन्न होगा, जिससे लोगों को मास्क का प्रयोग करने एवं सोशल डिस्टेंसिंग कायम रखने पर बल रहेगा। आमतौर पर स्वतंत्रता दिवस समारोह के लिए पच्चीस हजार आमंत्रण कार्ड छपते थे, लेकिन इस बार लगभग तीन हजार कार्ड ही तैयार किया गया है। गांधी मैदान में सीमित लोगों की ही प्रवेश की इजाजत होगी। सोमवार को प्रमंडलीय आयुक्त संजय कुमार अग्रवाल ने गांधी मैदान में होने वाले झंडोत्तोलन कार्यक्रम का तैयारी से संबंधित बैठक की। राजद नेता लालू प्रसाद यादव रांची जेल में सजा काट रहे हैं। उनकी कोरोना रिपोर्ट नेगेटिव आई है, पर अभी भी लालू प्रसाद यादव का रांची अस्पताल में कई बीमारियों का इलाज चल रहा है, लेकिन उनकी देखभाल में लगे तीन लोगों की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव होने की पुष्टि हुई है। जी हां, इस बात की जानकारी अस्पताल के एक वरिष्ठ चिकित्सक ने दी है। बिहार के दरभंगा जिले में बाढ़ की स्थिति विकराल होती जा रही है। चारों ओर पानी ही पानी नजर आ रहा है। शहर से लेकर ग्रामीण इलाकों तक बाढ़ का पानी फैला हुआ है। पानी नए इलाकों को अपने आगोश में ले रहा है। सैकड़ों लोग विस्थापित होकर आसपास के ऊंचे स्थानों और मकानों और स्कूल, कॉलेज, मंदिर परिसर से लेकर सड़क के किनारे शरण लेकर जान माल का बचाव करने में लगे हैं। फोर लेन पर मबरी से सिमरी तक दर्जनों लोग डिवाइडर पर तिरपाल और पन्नी टांग कर बाल बच्चों के साथ समय बिता रहे हैं। मामला सिर्फ दरभंगा तक ही सीमित नहीं है, बल्कि पूरे उत्तर बिहार में इस वक्त बाढ़ का कहर टूटा हुआ है। बिहार में दिन ब दिन कोरोना बढ़ता ही जा रहा है, जिसके परिणाम में 31 जुलाई तक लॉकडाउन लगाया गया है। लेकिन हालात यदि ऐसा रहा तो बिहार में लॉकडाउन को और भी बढ़ाया जा सकता है, यानी कि 15 अगस्त तक किया जा सकता है। जी हां, बिहार के हर जिले में इस वक्त कोरोना का कहर लगातार जारी है, जिससे सभी काफी परेशान हो गए हैं। आपको बता दें कि बिहार के आठ जिले में इस वक्त कोरोना का संक्रमण बहुत ही तेजी से फैल रहा है, जिससे लोगों में काफी दहशत फैला हुआ है। हर कोई इसी वजह से काफी ज्यादा परेशान हो चुके हैं। बिहार के पटना, गया, सिवान, बेगूसराय, भागलपुर, मुजफ्फरपुर, नालंदा और रोहतास में इस वक्त कोरोना का संक्रमण जारी है। ये सभी इलाके इस वक्त काफी ज्यादा सेंसिटिव बने हुए हैं और इन इलाकों में काफी सख्ती भी बरती गई है।
दोस्तों, बिहार के कई सारे लोग हैं जिनके घरों में पारिवारिक जमीन का बंटवारा होता है। इस बंटवारे के बाद जमीन की रजिस्ट्री करना जरूरी माना जाता है, लेकिन लोगों के मन में इस बात की चिंता बनी रहती है कि रजिस्ट्री कराने में उन्हें पैसा खर्च होगा कि नहीं। जी हाँ, मिली जानकारी के मुताबिक बिहार में पारिवारिक बंटवारे में जमीन रजिस्ट्री फ्री में कराई जाती है, इसमें कोई पैसा नहीं लगता। सिर्फ एक रुपये की औपचारिक अदायगी पर इस तरीके से बंटवारे की जमीन का रजिस्ट्रेशन कर दिया जाता है। जी हाँ, इस तरीके से भाई भाई के बीच बंटवारा आसान हो जाता है और विवाद भी नहीं होता। इसलिए अगर आपके घर में बंटवारा हो रहा हो तो इस बात का ख्याल रखें कि पारिवारिक बंटवारे के बाद आप बिहार सरकार की वेबसाइट पर जाकर ऑनलाइन के द्वारा रजिस्टर कर सकते हैं। साथ ही साथ इस वेबसाइट से जमीन की जुड़ी सभी प्रकार की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं और ये वेबसाइट इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। बिहार बोर्ड ने इंटर नामांकन की तिथि घोषित कर दी है। बीएसईबी यानी कि बिहार बोर्ड के अनुसार इंटर नामांकन के लिए पहली मेरिट लिस्ट 4 अगस्त को जारी होगी। इसके बाद 4 से 9 अगस्त तक नामांकन होगा। इस बार राज्य के पचासी उत्क्रमित उच्च विद्यालय को इंटर नामांकन सूची में जोड़ा है। जी हां, इन सभी स्कूलों को बिहार बोर्ड के O F S S portal पर डाल दिया गया है। आपको बता दें कि रजिस्ट्रेशन के लिए O F S S portal पर चौंतीस सौ उनासी शिक्षण संस्थानों की सूची डाली गई थी, लेकिन अब इन पचासी स्कूलों को डालने के बाद कुल शिक्षण संस्थान पैंतीस सौ चौंसठ हो गए हैं। छात्र नामांकन के लिए सूची को बिहार बोर्ड के W W W dot O F S S Bihar dot in पर देख सकते हैं। सभी स्कूल और कॉलेज की सूची उनके नाम संकायवार निर्धारित सीट संख्या के साथ उपलब्ध है। अगर आप बाजार से कोई सामान लाने जाएं जिस पर I S I या हॉलमार्क का निशान लगा हो तो आप ये तुरंत जान पाएंगे कि वह सामान असली है या नहीं। जी हाँ, भारतीय मानक ब्यूरो यानी कि बी I S ने ये पता लगाने के लिए एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है जिसका नाम बी I S care है। ये ऐप ग्राहकों को असली और नकली सामान में फर्क कराने में मदद करेगा। उदाहरण के लिए अगर आप बाजार में पंखा या फिर कोई अन्य सामान खरीदने जाएं तो उस पर I S I का निशान लगा रहता है। अगर आपको शंका होती है कि पंखा उस ब्रांड का नहीं लगता है जिसका नाम उस पर लिखा गया है, तो आप इस बीस केयर नाम के ऐप पर I S I निशान का नंबर लिखकर ब्रांड और उसकी कंपनी की पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं इस ऐप के माध्यम से। आपको ये भी बता दूं कि ये न्यूज़ कोई भी प्रमोशन नहीं है, हम ये खबर कोई प्रमोशन के लिए नहीं दिया गया है, बस आपकी मुश्किल काम हम आसान करने के लिए ये खबर आप तक पहुंचाए हैं। बिहार विधानसभा चुनाव का पेंच सुलझता नहीं दिख रहा है। रालोसपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा ने कहा है कि अभी महागठबंधन में अन्य पार्टियों को शामिल करने की बात चल रही है। हम लोग वाम दलों को भी अपने साथ जोड़ना चाहते हैं। बीते दिनों दिल्ली में कांग्रेस नेताओं से इसको लेकर बात हो रही थी। सभी लोग महागठबंधन में एक साथ मिलकर चुनाव लड़ने की तैयारी में हैं। उन्होंने कहा कि लॉकडाउन के कारण अभी बात थोड़ी रुक गई है। महागठबंधन के सभी नेता आगे तय करेंगे कि महागठबंधन का सीएम उम्मीदवार कौन बने और विभिन्न पार्टियों में सीट बंटवारे को लेकर स्थिति स्पष्ट हो। बीते दिन उपेंद्र कुशवाहा की ओर से तेजस्वी यादव को सीएम उम्मीदवार मानने की बात मीडिया में चल रही है। इस पर कुशवाहा ने अपनी बात कही है।
यूआईडीएआई ने अपनी वेबसाइट के जरिए एक सुविधा जारी की है जिसमें आप तुरंत जान सकते हैं कि आपका आधार किस बैंक से लिंक है। इस सर्विस को इस्तेमाल करना काफी आसान है। आपको इससे यह भी पता लग जाता है कि आपका आधार कार्ड किसी ने फर्जी तरीके से इस्तेमाल तो नहीं कर लिया है। यूआईडीएआई ने एक नंबर जारी किया है जिसके जरिए कोई भी एसएमएस के जरिए आधार से लिंक अकाउंट की जांच कर सकता है। तो आइए जानते हैं कि यह काम कैसे करता है। सबसे पहले आपको अपने फोन से star nine nine star nine nine star one hash dial करना होगा और इस मैसेज के लिए 50 पैसे का शुल्क लगेगा और ये मैसेज भेजना होगा। इसके बाद आपसे आपका आधार नंबर डायल करने के लिए ऑप्शन आएगा। जी हाँ, अपने आधार नंबर दर्ज करने के बाद आपको मोबाइल स्क्रीन पर ही आधार से लिंक बैंक अकाउंट की जानकारी दिख जाएगी। इससे आपको सही जानकारी मिल जाएगी। कोरोना को लेकर बिहार सरकार के दावों पर पड़ोसी राज्य झारखंड ने गंभीर सवाल उठाया है। झारखंड सरकार ने सीधा आरोप लगाया है कि बिहार के कारण झारखंड में कोरोना का संक्रमण बढ़ रहा है, यानी कि झारखंड में कोरोना बढ़ने को लेकर साफ तौर पर बिहार को दोष दे रहा है। जी हां, हालात यह है कि संक्रमित मरीजों को बिहार से झारखंड लाया जा रहा है ताकि उन्हें सही इलाज मिल सके। झारखंड सरकार ने कहा है कि वह ऐसे मामले को रोकने के लिए सख्त कदम उठाएगी। राजधानी पटना में 15 अगस्त तक लॉकडाउन बढ़ाया जा सकता है। पटना जिले में कोरोना संक्रमितों की संख्या लगातार बढ़ने से इसकी संभावना जताई जा रही है कि 15 अगस्त तक राजधानी पटना में लॉकडाउन बढ़ाया जा सकता है। जी हां, पटना जिला में अभी प्रतिदिन 500 से अधिक संक्रमित मरीज मिल रहे हैं। फिलहाल लॉकडाउन 31 जुलाई तक है। बिहार में कोरोना के कारण सभी स्कूल कॉलेज बंद हैं, जिससे बच्चों की पढ़ाई में दिक्कत आ रही है। ऑनलाइन के द्वारा पढ़ाई सही तरीके से नहीं हो पा रहा है। जी हां, राज्य में बहुत से बच्चे ऐसे हैं जिनके पास ऑनलाइन पढ़ाने की सुविधा उपलब्ध नहीं है। इसी बीच स्कूल कॉलेज खोलने को लेकर एक बड़ी खबर आ रही है कि राज्य के शिक्षा मंत्री स्पष्ट कर चुके हैं कि बिहार में शिक्षण संस्थानों को खोलने का फैसला अभिभावकों की आम राय के अनुसार किया जाएगा। जब राज्य में रहने वाले अभिभावक स्कूल कॉलेज खोलने को लेकर सहमति जताएंगे तभी यहां के शिक्षण संस्थान खोले जाएंगे। उन्होंने कहा है कि बिहार में अभिभावक कोरोना संक्रमण के बिगड़ते हालात को देखते हुए बच्चों को स्कूल भेजने से डर रहे हैं। शिक्षा मंत्री ने कहा कि जब अभिभावक से स्कूल खोलने की राय मांगी तो 90% से ज्यादा अभिभावक स्कूल खोलने से मना कर दिए हैं। इसीलिए फिलहाल बिहार के सभी स्कूल कॉलेज बंद रहेंगे। बिहार में विधानसभा चुनाव से पहले बाढ़ आ गया है। जी हां, इस बाढ़ में बीजेपी और जेडीयू के रिश्ते पानी में बहने लगे हैं। गठबंधन की सरकार होने के बाद भी जब अपने विधानसभा में सात बांध टूटा तो बीजेपी विधायक का सब्र का बांध भी टूट गया और गठबंधन की सरकार यानी कि अपनी ही सरकार पर जमकर हमला बोला। अपने जिले में टूटे बांध का ठेका नीतीश सरकार और उनके करीबी मंत्री संजय कुमार झा को जल संसाधन विभाग संभाल रहे उनको जिम्मेवार बताया है। भाजपा प्रदेश उपाध्यक्ष मिथिलेश तिवारी ने सरकार और जल संसाधन विभाग पर हमला बोला है। उन्होंने कहा कि गोपालगंज में अकेले बैकुंठपुर में एक के बाद एक कुल सात जगह सारण बांध टूटना दुर्भाग्यपूर्ण है। इसके लिए जल संसाधन विभाग के अधिकारी जिम्मेदार हैं।
दोस्तों आज का न्यूज़ बस यहाँ तक। कैसा लगा जरूर अपना सुझाव दीजिएगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। अगर आप नए आए इस चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और साथ में वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो चलो दोस्तों फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।